सबसे बड़ा क्वेश्चन है बच्चों का ये अभी के लिए कि सर CSEB JE का एग्जाम्स अभी होगा नहीं होगा, क्योंकि 10 अक्टूबर से आचार संहिता लग जाएगी छत्तीसगढ़ में, तो सर बड़ा कंफ्यूजन है सर। और दूसरी बात यह भी दिमाग में आती है कि सीजी व्यापम का रूल रहा है प्रीवियस ईयर का कि सर उन्होंने 35 टू 45 डेज के अंदर अपने एग्जाम्स कंडक्ट करवा लिए हैं, तो यह समझ में नहीं आ रहा कि तैयारी अभी करें या ना करें। अब आप खुद जेन्युइनली सोचिएगा, आप किसको प्रायोरिटी दोगे, आचार संहिता को दोगे या सीजी व्यापम को, या उसके रूल को? प्रीवियस का अगर आप रिकॉर्ड देखते हो तो उसके रिकॉर्ड को देने वाले हो या आचार संहिता को? अगर मेरी मानो तो मेरे भाई आप सीजी व्यापम को प्रायोरिटी दो, क्योंकि अगर हमारे पास बाय चांस एग्जाम हो गया तो फिर आप क्या करोगे बाय चांस, क्योंकि उसका प्रीवियस का जो रिकॉर्ड है। अगर बच गए तो वेल एंड गुड, बच गए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ना बचे तो फिर क्या है? तो इसीलिए अभी जो सीजी व्यापम का जो रूल रहा है प्रीवियस सालों का, वही हमको फॉलो करना है। इसीलिए हम आपको बता रहे हैं बेटा, आपको 45 डेज के अंदर जो प्लानिंग और जो रणनीति आपको बताई है उसी के तहत आपको तैयारी करते जाना है, क्योंकि कोई भी यूट्यूब में एक भी ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जो लास्ट के आपको 35 टू 45 डेज के अंदर आपको इस एग्जाम्स की तैयारी करवा ले। इस टाइम पे बच्चों को एक प्रॉपर एक गाइडेंस की जरूरत होती है, प्रॉपर रणनीति की जरूरत होती है, एक एक्सपीरियंस टीचर की जरूरत होती है जो बच्चों को गाइड कर सके कि बेटा आप डिमोटिवेट मत होइए, आप इस तहत भी आप तैयारी कर सकते हो, डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उन चीजों की जरूरत पड़ती है इस टाइम पे। तो मेरे भाई आपको प्रॉपरली मैंने आपको गाइड भी किया है, पिछली बार मैं बहुत बार आपको बता चुका हूं कि बेटा आप प्रिपरेशन करते रहिएगा, अगर एग्जाम डिले हो गया तो उससे तो बढ़िया बात ही कुछ नहीं है, लेकिन हमारा टारगेट 45 डेज का ही होना चाहिए। सीजी व्यापम का जो रूल है वही हमारा होना चाहिए, उसी को हमको फॉलो करना है और उसी के तहत हमको सारी चीजें कंप्लीट करना है। क्योंकि जो अभी हमारे बच्चे हैं, जो हमारे पेड यूजर्स हैं, जो कि धनुष बैच में है, तो उनको हमने 45 डेज ही बोल रखा है, ना कि ज्यादा बोल रखा है। हमारी प्लानिंग 45 डेज की है और परफेक्ट प्लानिंग है और परफेक्ट तरीके से हमने बताया कि बेटा आपको ये जो टास्क अलॉटमेंट दिए जा रहे हैं डेली के डेली, आपको वही फॉलो करना है, आपको उस आचार संहिता वाले फंडे पर नहीं जाना। वो बात अलग है, हमारा एग्जाम 45 डेज ही आपको मान के चलना है, उसी के तहत हमारी प्रिपरेशन करनी है। जितने जो भी आपके पास अलॉटमेंट है वो आपको करते जाना है और इतने कम टाइम में कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन जिस तरीके से हमारी रणनीति है, जिस तरीके से हमारी प्लानिंग है, मैं डेफिनेटली बोल रहा हूं मेरे भाई, इस रण क्षेत्र के अंदर हम जीत के निकल जाएंगे। बस आप उस रणनीति को डेली के डेली फॉलो करना, अगर फॉलो नहीं करोगे ना तो आपकी सारी जो करी कराई मेहनत है वो सब कुछ बेकार हो जाएगी और आप डिप्रेशन का शिकार हो जाओगे। ज्यादा भी मत करना और कम भी मत करना, और जितना ही बताया है उतना ही करना, क्योंकि मेरे भाई पॉसिबिलिटी नहीं है किसी भी टीचर के लिए ये चीजें करवाना, क्योंकि मेरे भाई हमने इंपॉसिबल चीज को पॉसिबल पहले भी बनाया है और आज भी हम बनाएंगे।
क्योंकि हमने बहुत सारे वन शॉट के पहले आप देखो तो पीजीसीआर में वन शॉट से हमने सिलेक्शन दिलाया। वन शॉट का मतलब ये नहीं होता कि आप उसमें रद्दी छाप सा कंटेंट आप उसके अंदर प्रोवाइड कर दो और बच्चों को पढ़ा दो। पैसा कमाना मकसद नहीं होता। एक टीच, एज ए टीचर उसका मकसद होता है कि बच्चों को जो भी वो पढ़ा है जेन्युइनिटी से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करे, भले वो वन शॉट हो तो ठीक है, भले वो फुल कोर्स हो तो ठीक है। तो हमारा तो हमेशा से रहा है, हमने ऐसे टाइम पे बच्चों का साथ दिया है जिस टाइम पे कोई भी नहीं देता है। वन शॉट जैसे प्लान और फास्ट ट्रेस आपके पास जो क्रैश कोर्स चल रहा है आपके पास ये धनुष बेच का, इसमें भी हम आपके सामने लेके आए, जिसकी प्राइस ये भी है जो कि हमारे पास पूरी इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए है। मेरे भाई आप करते रहिएगा और जो भी नए बच्चे हैं जुड़ना चाहते हैं डेफिनेटली करिएगा मेरे भाई। और बच्चे इस बार अच्छे तरीके से फोड़ेंगे और अच्छे मार्क्स लेके आने वाले हैं। मैं तो चाहता हूं कि हमारे जितने भी पीरियड के बच्चे हैं ना सबका सिलेक्शन हो जाए। दूसरी बात, कई बच्चों के डाउट ये है कि हमारे पास सर इसका प्राइस आपने बहुत अफोर्डेबल रखा है, क्योंकि मैं कई बच्चों के हमारे कॉल आया कि सर आ, कहीं हम देखते हैं कि तीन से चार हजार रुपए फीस लेते हैं, है ना, और वैसा कंटेंट भी नहीं मिलता। और बच्चे मतलब मैं बताऊं, मतलब मैं तो अपनी तारीफ क्या करूं तो बाद में आपको ही पता चल जाएगा, लेकिन बच्चे खुश हैं। हमने यही सोचा था कि जो बच्चा देखो बहुत सारे, मैं छत्तीसगढ़ में कोरबा में रहा हूं, कोरबा में मैंने बहुत छह से सात महीने तक मैं कोरबा में रहा हूं, है ना, छत्तीसगढ़ वाले बच्चे तो समझ रहे होंगे, तो वहां पे मैंने भी पढ़ाया है छत्तीसगढ़ के अंदर, कोरबा के अंदर। तो बेटा आपके पास मैं जानता हूं कि वहां का सिनारियो क्या है, मैं बच्चों को जानता हूं, बच्चों से अच्छा प्रेम है मेरा और बच्चे वहां के बहुत प्यारे हैं, इसीलिए क्योंकि ये वो वो सारी चीजें मैं आपको क्या बताऊं, मैंने उस लॉन्चिंग में भी बताया था कि छत्तीसगढ़ के बच्चों से मेरा बहुत ज्यादा लगाव है, क्योंकि यही वो बैच है जिसमें लास्ट टाइम पे हमने सिलेक्शंस भी दिलाए थे और बच्चों को हम पे ट्रस्ट है। और इस बार भी जिन बच्चों का नहीं हुआ था, बच गए थे, वो इस बार वापस आ गए हैं और मेरे को पता है इस बार वो जीत के निकलेंगे। और बस बेस्ट ऑफ लक और आप अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करते रहिएगा। ये सारा कोर्सेस आपको MasterPlus Education के एप्लीकेशन में मिलेगा, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा या कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा या डायरेक्टली प्ले स्टोर पर जाके आप वहां से भी इंस्टॉल कर सकते हो। अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्यूरी है तो आप नीचे मेरे व्हाट्सअप नंबर है उस पर भी आप मैसेज ड्रॉप कर सकते हो। चलेगा, thank you, take care, love you all and good bye.